तो इस बात में कोई डाउट नहीं है कि Saitama बहुत ज़्यादा पावरफुल है और काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। वो अपने यूनिवर्स में कितने ही पावरफुल एनिमीज क्यों ना हो, उनको अपने एक ही पंच के साथ नॉकआउट करने का पोटेंशियल रखता है। एंड बहुत ही कम ऐसे एनिमीज होते हैं जो कि उसके इस पंच को सर्वाइव करके फाइट को कंटिन्यू कर पाते हैं। लेकिन क्या हो अगर उसका सामना कभी Superman के साथ हो जाए, क्या वो उन एनिमीज की ही तरह Superman को भी अपने एक पंच में नॉकआउट कर सकता है या नहीं? क्योंकि कई सारे लोगों को ऐसा लगता है कि Saitama इतना ज़्यादा पावरफुल है तो प्रोबेबली वो Superman को भी एक ही पंच में नॉकआउट कर देगा, बट मुझे ऐसा लगता है कि यह एक मिसकंसेप्शन है। तो चलिए इस वीडियो में हम Superman वर्सेस Saitama के बीच में कंपैरिजन करते हैं इनकी पावर्स एंड एबिलिटीज़ के बेसिस पर, और यह जानते हैं कि इन दोनों की फाइट में विनर कौन होगा और क्यों होगा, एंड क्या ये सही में एक मिसकंसेप्शन है कि Saitama एक पंच के साथ उन एनिमीज की ही तरह Superman को भी ढेर कर सकता है। चलिए अब पहला पॉइंट आता है स्ट्रेंथ का। वेल Saitama के पास इमेंस फिजिकल स्ट्रेंथ है जिससे कि वो मॉन्स्टर्स, मशीन्स एंड क्रिमिनल्स को एक ही पंच में आसानी से ढेर कर सकता है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उसके सामने कितना पावरफुल ओपोनेंट है, क्योंकि Saitama अपने आप में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। वो एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस तक जंप कर सकता है। उसके स्ट्रेंथ की कोई भी नॉन लिमिट अब तक पता नहीं चली है। बहुत कम ही एनिमीज ऐसे हैं जो कि उसके एक सिंगल पंच को सर्वाइव करके फाइट कंटिन्यू कर पाते हैं। तो वही Superman की भी स्ट्रेंथ लगभग अननोन है। अपनी स्ट्रेंथ से वो ह्यूज पिरामिड को लिफ्ट कर चुका है, बिना एफर्ट के मार्स तक उड़ चुका है और एक बार जब किसी कॉस्मिक एंटिटी ने अर्थ को सन के नज़दीक पुश कर दिया था तब Superman ने अर्थ को वापस अपनी जगह पर लाया था। तो इससे पता चलता है कि उसकी स्ट्रेंथ की फिट कितनी ज़्यादा है। कंटिन्यूसली पाँच दिनों तक वो लगभग सिक्स ट्रिलियन टन तक का वेट लिफ्ट कर चुका है। वैसे हो सकता है कि Saitama की स्ट्रेंथ की कोई लिमिट भी हो, बट हमें उसके बारे में पता नहीं है एंड ठीक ऐसा ही हम Superman के लिए भी कह सकते हैं। लेकिन Superman की स्ट्रेंथ की फीट्स को देखकर लगता है कि उसके पास जेन्युइनली अनलिमिटेड स्ट्रेंथ है। तो इस पॉइंट को हम Superman के खाते में डाल देते हैं क्योंकि Superman के जो स्ट्रेंथ की फीट्स है वो Saitama से कई गुना ज्यादा है। सेकंड पॉइंट आता है Speed का। अब Saitama के पास शानदार Speed है, कई सारे फास्टेस्ट कैरेक्टर भी उसके सामने स्लो नजर आते हैं। वो इतना फास्ट है कि जेनोस के कंप्यूटराइज्ड टारगेटिंग सिस्टम के लिए भी उसे ट्रैक करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। बोरोस नाम का एक कैरेक्टर है Anime में जो कि अपने मेट्योरिक बूस्ट के साथ काफी फास्ट मूव कर सकता है, बट वो भी Saitama के सामने हमें स्लो लगने लग जाता है। तो वही Superman ह्यूज फोर्स के अगेंस्ट भी इनक्रेडिबल Speed से मूव कर सकता है, उड़ सकता है। Superman लाइट जितना फास्ट है एंड यूनिवर्स का one of the fastest being भी है। अपनी Speed से बुलेट्स और शार्पनेल को पकड़ सकता है, अपने ओपोनेंट को डिसआर्म कर सकता है उसको पता लगाए बिना ही। कुछ ही सेकंड्स में वो ग्रेटर डिस्टेंस को कवर कर सकता है। इस कैटेगरी में भी दोनों काफी ज्यादा क्लोज है, जहां एक तरफ Superman अपने यूनिवर्स में सबसे फास्ट नहीं है तो वही Saitama शायद अपने यूनिवर्स का सबसे फास्ट बंदा है। वेल यह वाला पॉइंट हम दोनों के अंदर डिवाइड कर देते हैं और यह पॉइंट दोनों को एक एक करके मिल जाता है। तीसरा पॉइंट आता है कॉम्बैट स्किल्स का। Incredible super human physical conditions की वजह से Saitama क्लोज कॉम्बैट में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावरफुल और डेंजरस फाइटर है। तीन साल की कड़ी ट्रेनिंग और countless criminal, monster, machines and कई तरीके के एनिमीज, इविल ऑर्गेनाइजेशन के साथ फाइट करके उसने यह प्रूव कर लिया है कि उसके पास अनपैरेलल्ड पावर है एंड वो पावर उसने गेन की हुई है। इन सब के अलावा उसने कई सारी कॉम्बैट स्किल्स को भी गेन किया हुआ है। तो Superman ने भी वंडर वुमन और बैटमैन से कई सारी कॉम्बैट स्किल्स एंड टेक्निक्स सीखी हुई है। Superman ज़्यादातर अपनी स्ट्रेंथ एंड पावर्स का यूज़ करता है, जिसकी वजह से उसे हैंड टू हैंड या क्लोज फाइट करने की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती है। सो इसी वजह से वो मास्टर भी नहीं है उस चीज़ में, पर उसे मार्शल आर्ट्स का अच्छा खासा नॉलेज है। तो वही Saitama कई सारी फाइटिंग स्किल्स को जानता है। तो ये वाला पॉइंट हम Saitama को दे देते हैं। फोर्थ पॉइंट आता है एनर्जी प्रोजेक्शन का। Saitama के पास कोई भी नॉन एनर्जी प्रोजेक्शन स्किल नहीं है। Saitama के पावर्स लिमिटेड है, जिसको कि हम उंगलियों पे गिन भी सकते हैं, लेकिन वो अच्छे से जानता है कि अपने इन लिमिटेड पावर्स को कैसे यूज करना है। एनर्जी प्रोजेक्शन वो चीज है जो कि Saitama के पास दूर दूर तक नहीं है। तो वही Superman के पास एनर्जी प्रोजेक्शन के नाम पर कई सारी स्किल्स है, just like heat vision, super breath and super vision, जिसके बारे में हम कई सारी मूवीज में, एनिमेटेड मूवीज में एंड सीरीज में भी देख चुके हैं, कॉमिक्स में भी देख चुके हैं। तो ये वाला पॉइंट हम Superman को देते हैं। एंड अब आखिर में बात करते हैं कि इनकी फाइट में जीतेगा कौन। तो Superman के पास चार में से तीन पॉइंट आ चुके हैं और Saitama के पास चार में से दो पॉइंट्स है। एंड ओवरऑल पावर्स के मामले में Superman आगे है Saitama से। Superman अपनी स्ट्रेंथ और Speed से Saitama को अच्छी फाइट दे सकता है, अपनी ड्यूरेबिलिटी से Saitama के अटैक्स को इजीली सर्वाइव भी कर सकता है और आखिर में अपनी पावर्स से वो इस फाइट में एडवांटेज लेकर Saitama को हरा भी सकता है, क्योंकि Saitama अपने यूनिवर्स में एक पंच में किसी को भी नॉकआउट करने का पोटेंशियल रखता है। बट इसका यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि वो Superman को भी एक पंच में नॉक कर देगा, क्योंकि Superman भी Saitama जितना ही फास्ट एंड स्ट्रॉन्ग है। वेल, यहाँ पर इसलिए मैं यह कह रहा हूँ कि Superman Saitama को हरा सकता है एंड Saitama Superman को इस वजह से ही एक पंच में नॉकआउट नहीं कर पाएगा क्योंकि दोनों की ड्यूरेबिलिटी, स्ट्रेंथ और पावर लगभग सेम है, जहां पर इनकी लिमिटलेस स्ट्रेंथ तो है ही, साथ ही Superman के पास एनर्जी प्रोजेक्शन की जो पावर है उसका एडवांटेज होगा। Superman दूर से ही Saitama पे अटैक कर सकता है, जबकि Saitama को क्लोज कॉम्बैट करने के लिए आना ही पड़ेगा। वेल क्लोज कॉम्बैट में हो सकता है कि Saitama Superman पे भारी पड़े, बट इसका यह मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि वो Superman को दूसरे एनिमीज की तरह एक पंच में मार देगा या फिर नॉकआउट कर देगा। वेल, बिल्कुल क्लियर सी बात है कि एक मिसकंसेप्शन है कि Saitama एक ही पंच के अंदर Superman को भी हरा सकता है, जस्ट लाइक दूसरे एनिमीज की तरह। तो यहाँ पर फाइनली मेरे अकॉर्डिंग Superman की विनिंग पॉसिबिलिटी ज्यादा है। अब आप लोग ही कॉमेंट करके बताओ इस शोडाउन को देखने के बाद आपको क्या लगता है, दोनों में से कौन ज्यादा पावरफुल है और अगर इनकी एक फाइट होगी तो उस फाइट में किसके जीतने के चांसेस ज्यादा है। साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, इसी तरीके के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना और अगर किन्हीं दूसरे सुपर हीरोज के बीच में शोडाउन देखना चाहते हो तो सजेस्ट जरूर करना, because you are super B N P.
Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw